नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि इस टाइम पे पूज्य गुरु जी की जो कथा है वो भिलाई छत्तीसगढ़ में चल रही है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि इस टाइम पे सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और इस टाइम पे पूज्य गुरु जी की कथा भी भिलाई छत्तीसगढ़ में चल रही है और उस कथा में गुरु जी ने तीन महा उपाय की बात की है जो कि सावन के महीने में करना चाहिए। काफी लोग परेशान थे, भैया जो गुरु जी ने सवा गांठ लगाने वाले रुद्राक्ष के माला की बात की है वो हम अपने घर पे कैसे बनाएंगे, इसकी बात इस वीडियो में करेंगे, जिसके लिए हमें चार मुखी, पांच मुखी और ये छह मुखी रुद्राक्ष की जरूरत हमें पड़ेगी। अगर आपके पास रुद्राक्ष नहीं है तब आपको क्या करना है, इन सभी की बात करेंगे जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। देखो बहुत विस्तार से बताने जा रहा हूं, इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा कि हमें कैसे इस काम को करना होगा, ठीक है ना। देखो अब देखो गुरुजी ने पहले उपाय की बात की थी भिलाई में कि वहां पे उन्होंने बताया कि चार मुखी रुद्राक्ष हमें कितने लेने होंगे, तीन रुद्राक्ष लेने हैं। कितने? चार मुखी के तीन रुद्राक्ष। आगे बढ़ते हैं, फिर उन्होंने बताया कि हमें पांच मुखी रुद्राक्ष भी लेने हैं, वो कितने लेने हैं, तीन। कुल मिलाकर के नौ रुद्राक्ष लेने हैं हमें, यानी कि चार मुखी रुद्राक्ष हमें तीन लेने हैं, पांच मुखी रुद्राक्ष हमें तीन लेने हैं, साथ ही साथ हम सभी लोगों को छह मुखी रुद्राक्ष भी कितने लेने हैं, तीन रुद्राक्ष हमें लेने होंगे। कितने रुद्राक्ष हो गए टोटल? टोटल हो गए नौ रुद्राक्ष। अब इन नौ रुद्राक्षों की हमें क्या करनी होगी, इस प्रकार से एक माला बनानी है। अब ये माला बनाओगे कैसे, पहले मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। देखो यहां पे मैं एक लाइन खींच रहा हूं, आपको लेना होगा लाल धागा, कोई और धागा आप नहीं ले सकते। जैसे यहां पे देखो मैंने ऐसे कर दिया, ये ले लिया आपने लाल धागा, है ना। अब इस लाल धागे पे बनाओगे कैसे, आपको सबसे पहले धागे में डालना होगा क्या, चार मुखी रुद्राक्ष, ठीक। फिर उसके बाद में आपको उस धागे में डालना है पांच मुखी रुद्राक्ष, ठीक। फिर आपको उस धागे में डालना होगा छह मुखी रुद्राक्ष, ठीक। तीन रुद्राक्ष पड़ गए। तीन रुद्राक्ष पड़ने के बाद में आपको इन तीन रुद्राक्षों के बाद में एक सवा गांठ लगानी है। देखो आधा गांठ लगाते कैसे हैं यह कोई नहीं जान सकता, खाली वही व्यक्ति जान सकता है जिसको धागे में मोती को पिरोने आता है, यानी कि डालने आता है। जो लोग मंगलसूत्र बनाते हैं, तो आप किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पे जाओगे, उनसे कह देना भैया हमें इसकी माला बनानी है और हर तीन रुद्राक्ष के बाद में सवा गांठ लगा देना, तो वो अपने तरीके से, कोई जैसे मैं आपको कितने भी अच्छे से समझा दूं आप आधी गांठ नहीं लगा पाओगे, बिल्कुल नहीं लगा पाओगे। वो वही व्यक्ति लगा पाएगा जिसको इसके बारे में जानकारी है, और गलत तरीके से गांठ लगा दोगे तो उपाय खराब हो जाएगा, तो कोई फायदा भी नहीं होगा। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, भले ही 20 से 25, इससे ज्यादा नहीं लेंगे वो, 20 से 25 रुपए लेंगे। रुद्राक्ष आप अपने पास से लेके जाने जाके उन्हें देना, लाल धागे में कहना भैया हर तीन रुद्राक्ष के बाद में आप सवा गांठ लगा देना, वो लगा देंगे, ठीक है ना। तो तीन रुद्राक्ष के बाद आपने क्या किया, सवा गांठ लगाया। सेम काम आपको फिर से करना होगा, फिर से आपको चार मुखी रुद्राक्ष डालना है, पांच डालना है, छह डालना, ठीक। उसके बाद में फिर से आपको इसके बाद में सवा गांठ लगानी है। फिर वही काम करोगे, चार मुखी रुद्राक्ष, पांच मुखी रुद्राक्ष, छह मुखी रुद्राक्ष डालोगे और उसके बाद में सवा गांठ यहाँ पे लगानी होगी। इस प्रकार से जब आप लगाओगे तो आपकी माला बनकर के तैयार होगी कुछ इस प्रकार से। अरे बनेगी कि नहीं बनेगी? बन जाएगी ना। अब देखो इस माले को सिद्ध कैसे करोगे। इस माले को उठाना, महादेव के शिवलिंग के ऊपर ले जाकर के रख देना, सबसे पहला काम। दूसरा काम क्या करोगे, इस माले के ऊपर आपको महादेव की शिवलिंग पे रखने के बाद में सात लोटा जल चढ़ाना। कितने लोटा? सात लोटा जल चढ़ाना। एक छोटे से पात्र में दूध ले लेना और पांच बार दूध चढ़ा देना और थोड़ा सा घी लेकर के जाना, अपने हाथों से दो बार घी का लेपन कर देना अच्छे तरीके से, ठीक है ना। लेपन वगैरह करने के बाद में, जल वगैरह समर्पित करने के बाद में इस रुद्राक्ष की माला को उठाना, लेके वापस अपने घर पे आना। जहां पे भी आपके घर में बेल का पेड़ लगा हो, आइदर गमले में लगा हो, बड़ा सा पेड़ हो, जमीन में कहीं पे बड़ा हो, कैसा भी बेल का पेड़ हो, उसके नीचे बैठ करके और उस माला को धारण कर लेना। इस सावन के महीने में आपके जीवन की जो तकलीफें होंगी, प्रॉब्लम्स होंगी, समस्याएं खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, वो सारी समस्या कहां गायब हो जाएगी, कहां खत्म हो जाएगी, आपको खुद भी पता नहीं चलेगा। इससे स्पेशल, इससे प्यारा उपाय आपको नहीं मिलेगा। मैंने बहुत विस्तार से आपको समझाया किस प्रकार से आप उस सवा गांठ को लगवाओगे ले जाकर के मार्केट में। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, मैंने इसलिए नहीं बताया ना यहां पे कि आप खुद से लगा लेना, खुद से नहीं लगा पाओगे। मैं कितने भी आप जानकार हो ना, मैं सच कह रहा हूं, मुझे कोई शौक नहीं पड़ी है कि मैं आपको बाहर भेज रहा हूं लगवाने के लिए, नहीं लगा पाओगे आधा गांठ, सच में नहीं लगा पाओगे, इसलिए कह रहा हूं मार्केट जाना, बीस पच्चीस रुपए देके बनवाना। अब बात करते हैं भैया हमारे पास तो रुद्राक्ष ही नहीं है ना, हमारे पास चार मुखी रुद्राक्ष है ना पांच है ना छह है। तो एक छोटा सा मैंने शॉप ओपन कर रखा है, दुकान है मेरे पास पूजा पाठ के स्टोर की। अगर आपको चार मुखी रुद्राक्ष, पांच मुखी रुद्राक्ष, छह मुखी रुद्राक्ष चाहिए, ठीक है ना, तो मैं भी कहीं से खरीद के लाया हूं, तो आपको भी मैं दूंगा, तो कहीं से खरीद के लूंगा, कुछ पैसे लूंगा, ठीक है ना, वो सभी से बिल्कुल अलग होंगे। और उन रुद्राक्ष को आप मुझे एड्रेस भेज देना, व्हाट्सएप नंबर होगा nine double zero five six four three three four five, ये नंबर है हमारा, इस नंबर पे मैसेज करना, मैं आपके घर तक कुरियर कर दूंगा, ठीक है ना। चलो भाई, तो यहाँ पे ये चीजें समझ में आ गई हैं। अब गुरुजी की कथा के हम लोग दूसरे उपाय की बात कर लेते हैं, जो पूज्य गुरुजी ने रुद्राक्ष को सिद्ध करने की बात कही थी, और उन्होंने ये कहीं से नहीं कहा कि अगर आपके पास में सीहोर का रुद्राक्ष है तो ही इस काम को कर सकते हो। कोई सा भी रुद्राक्ष आपके घर में रखा हुआ है, पड़ा हुआ है, तो आप इस काम को कर सकते हैं, ठीक है ना। समझने की कोशिश करिएगा। जैसे देखो यहां पे क्या दिख रहा है, एक रुद्राक्ष दिख रहा है। जो भी रुद्राक्ष आपके घर में पड़ा है पहले से, चाहे वो तीन हो, चार हो, पांच हो, छह हो, सात हो, कोई भी रुद्राक्ष हो, एक रुद्राक्ष लीजिएगा, ठीक। उस रुद्राक्ष को लेना, महादेव के शिवलिंग के पास जाना, ठीक। महादेव के शिवलिंग के पास जाकर के आपको सबसे पहले उस रुद्राक्ष को महादेव के शिवलिंग के ऊपर रख देना है, ठीक। रखने के बाद में आपके पास में थोड़ा सा दूध होना चाहिए, छोटी सी कटोरी में, बहुत ज्यादा नहीं, छोटी सी कटोरी में दूध होगा। उस दूध को 5 बार में, ठीक है ना, एक ही बार में मत पलट देना, 5 बार में उस दूध को उस रुद्राक्ष के ऊपर गिराना है ना। गिरा दिया। अब दूध गिराने के बाद में आपके पास में घी होना चाहिए, तो, तो आपको क्या करना है, 2 बार घी का भी लेपन क्या करेंगे, उस रुद्राक्ष के ऊपर अच्छे से कर देंगे, ठीक है ना। करने के बाद में आप 7 लोटा जल चढ़ाएंगे। कितने लोटा जल चढ़ाओगे? 7 लोटा जल उसी रुद्राक्ष के ऊपर ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जो मंत्र आपको ध्यान हो महादेव का, उस मंत्र का ध्यान करते हुए जल चढ़ा देना। फिर आपका जो रुद्राक्ष होगा वो सिद्ध हो जाएगा। अब रुद्राक्ष को पहनने का या सिद्ध करने की कुछ तिथियां गुरुजी ने बताई हैं, उस तिथियों को नोट कर लो, ठीक है ना। चाहे वो अष्टमी तिथि पड़ेगी, चाहे वो आपकी, अ, कौन सी ये त्रयोदशी यानी कि सावन की शिवरात्रि पड़े, या फिर प्रदोष की तिथियां पड़ जाए, ऐसी जो विशेष तिथियां पड़ती हैं सावन के महीने में, चाहे पूर्णिमा पड़ जाए, इस दिन आप इस काम को करेंगे तो आपके घर में रखा हुआ रुद्राक्ष जो होगा वो सिद्ध हो जाएगा, प्योर हो जाएगा। फिर आपको कोई और रुद्राक्ष खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर उस रुद्राक्ष को उठा करके चाहे उस रुद्राक्ष का इस्तेमाल आप बीमारी के लिए करो, महादेव को जल चढ़ाने के लिए करो, या फिर खुद अपने गले में धारण भी कर सकते हो। इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा और आपके जीवन की जो तकलीफें होंगी, समस्याएं होंगी, वो शिव शंभु भोलेनाथ हमेशा के लिए दूर जरूर कर देंगे, ठीक है ना। चलो भाई, तो यहां पे हम लोगों ने दो उपाय की बात कर ली है। एक और उपाय गुरुजी ने बताया था अपनी भिलाई की कथा में, कल की कथा में, उसकी बात करते हैं। और ये जो तीसरा उपाय होगा वो है बीमारी को लेके, ना। कैसे करोगे, कहां पे करना है, वो मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग को करना है वीडियो को लाइक। और मेरे जितने भी भाई बहन मेरी आवाज पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पर आ गए हैं, तो जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। देखो भाई, अब यह उपाय किसके लिए है? बीमारी के लिए। बहुत ज़्यादा परेशान है आपका घर का कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, इस उपाय को करिएगा। सिर्फ हमें एक बेलपत्र की जरूरत होगी, इससे ज़्यादा नहीं लेना, ठीक। बेलपत्र को लेने के बाद में आपको तांबे का लोटा लेना है, उस तांबे के लोटे में जल भरिएगा और जल को लेकर के पहुंच जाना सीधा महादेव के शिवलिंग के पास में। सुबह करना सुबह कर लो, शाम को करना है तो शाम को कर लो। पूरे सावन के महीने में किसी भी दिन आप इस काम को कर सकते हो। सबसे पहला काम करना है आपको एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते समर्पित करना। आपके पास में एक बेलपत्र है, मैंने आपको बता रखा है महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है, बताया मैंने आपको कई बार बता रखा है। देखो, जब आप जल चढ़ाओगे यही जल बहता बहता जलाधारी से नीचे गिरेगा। अरे गिरेगा ना, जिस जगह से जल नीचे गिरता है, जहां पर मैं लाल कलर से पेंट कर रहा हूं ना, इसी स्थान पर जो आपको मैंने एक बेलपत्र दिखाया, उस बेलपत्र को यहां पे रख करके और जल जो आपने चढ़ाया उस जल को रोक देना। जो व्यक्ति घर में आपके बीमार है, परेशान है, जिस बीमारी से ग्रसित है, उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल देना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करना, ओम नमः शिवाय का जप करना। जब आपने पूरा प्रार्थना कर ली हो, फिर यह जो बेलपत्र आपने समर्पित किया है यहां पे, इस बेलपत्र को अपने हाथों से उठाना, अपने घर लेके जाना। चाहे आप खुद बीमार हो या फिर आपके घर का कोई भी व्यक्ति बीमार पड़ा है, बरसों से उसकी बीमारी ही ठीक नहीं हो पा रही है, उस बीमार इंसान को अगर उस बेलपत्र को इस सावन के पवित्र महीने में आप खिला देते हैं तो उसकी बरसों पुरानी जो भी बीमारियां होंगी, जो भी तकलीफें होंगी, वो हमेशा के लिए खत्म जरूर हो जाएंगी, ठीक है ना। बहुत नियम के साथ, बहुत विश्वास के साथ इस उपाय को करना है, जिससे आप सभी को कोई भी तकलीफें, कोई भी दिक्कत आने वाले समय में ना हो पाए, ठीक है ना। तीन उपाय की बात हो गई, एक आखिरी उपाय की बात करते हैं जो कि आपको रुद्राक्ष से ही करना, ठीक है ना। मैंने आपको रुद्राक्ष को सिद्ध करने का तरीका बता दिया इस सावन के महीने में, है ना। बहत्तर वर्षों के बाद ऐसा संयोग आया है कि सावन का महीना शुरू भी सोमवार से हुआ है और उसका एंड, उसका खत्म भी कब होगा? सोमवार को होगा। क्या करना है, जैसे आपके घर में अगर मान लीजिए किसी को बहुत टेंशन रहती है, घबराहट रहती है, परेशानियां रहती हैं, वो हमेशा सोचता बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से बीमार पड़ता रहता है, आपको एक रुद्राक्ष लेना, कोई भी एक रुद्राक्ष ले लो, जो मैंने सिद्ध करने का तरीका बताया वैसे सिद्ध कर लेना। फिर उस रुद्राक्ष को एक तांबे का लोटा लेना, उस तांबे के लोटे में जल भरिएगा, जल के अंदर उस रुद्राक्ष को डाल देना, ठीक है ना। कितनी देर तक डालोगे? तीस से तीस मिनट से लेकर के और एक घंटे तक आपको उस रुद्राक्ष को डाल करके जल में छोड़ देना, ठीक। छोड़ने के बाद में जब एक घंटे बीत जाएं, उस रुद्राक्ष को किसी चम्मच से, किसी किसी भी चीज से निकाल के अपने घर पे रख देना और इस जल को उठा करके महादेव के शिवलिंग के पास जाना। फेस रखिएगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन, और पूरा का पूरा जल एक ही बार में महादेव के शिवलिंग के ऊपर एक नाम बोलना है आपको, सोमेश्वर महादेव। फिर से बोल रहा हूं, नाम को नोट करेंगे, सोमेश्वर महादेव के नाम से पूरा का पूरा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर अगर आप समर्पित कर देते हैं और उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के, जो व्यक्ति आपके घर में घबराहट, टेंशन, बहुत ज्यादा परेशान रहता है, उसका नाम और गोत्र बोल के ध्यान रखिएगा। जल चढ़ाओगे सोमेश्वर महादेव के नाम से, यही जल नीचे गिरेगा, इस जल को, रुद्राक्ष के जल को रोक लेना और उस घबराहट वाले, बीमार वाले या बहुत सोचने वाले, गलत थिंकिंग वाले इंसान को अगर आप पिला देते हो तो उसकी जो सोच है, उसकी जो दिशा है वो सुधर जाएगी और वो व्यक्ति कभी भी जीवन में गलत दिशा में नहीं जाएगा। आपके परिवार की भी रक्षा होगी और आप खुद भी बहुत ढंग से, अच्छे तरीके से हर एक काम को कर पाओगे।
तो मैंने कोशिश की है आप सभी को बहुत ही अच्छे से विस्तार से समझाने की। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको रुद्राक्ष चाहिए तो मैं यहाँ पे नंबर लिख भी दे रहा हूँ, nine double zero five six four three three four five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, फ़ोन इस पे नहीं लगेगा तो व्हाट्सएप करिएगा, मुझे आप अपना ऑर्डर बताइएगा, मैं आपके घर तक रुद्राक्ष को ज़रूर पहुंचाऊंगा मात्र दो से तीन दिनों के अंदर, ठीक है ना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।